नमस्कार दोस्तों, आज फिर से हम अपने चैनल पे आपका हार्दिक अभिनंदन करते हैं। महिलाओं को सुबह उठकर पति के साथ जरूर करना चाहिए ये काम, खुल जाएगी किस्मत। जी हाँ, आपने सही सुना। हिंदू शास्त्रों में सुबह उठकर क्या करना है और क्या नहीं करना है यह बताया जाता है। ऐसे में आज हम महिलाओं को यह बताने जा रहे हैं कि उन्हें सुबह उठकर क्या करना चाहिए जिससे उनकी किस्मत चमक सकती है। महिलाओं को सुबह उठकर कुछ कार्य करने की सलाह दी जाती है और ऐसा करने पर वह अपना और परिवार का ध्यान अच्छी तरीके से रख सकती है। तो महिलाएं क्या करें और क्या नहीं करें। अगर महिला शादीशुदा है तो उन्हें उठकर योगा करना चाहिए और योग के बाद पति के साथ ज़्यादा नहीं पर थोड़ा सा रोमांस ज़रूर करना चाहिए। सुबह उठते ही महिला और पुरुष दोनों को पानी पीना चाहिए और यह इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि सुबह उठते ही अक्सर लोगों को चाय पीने की आदत होती है और चाय हमें अनेक बीमारियों में बांध देती है। इस वजह से सुबह हमें अधिक मात्रा में पानी पीना चाहिए, महिला और स्त्री दोनों को। सुबह सुबह स्नान करना सभी के लिए लाभदायक होता है, पर महिलाओं के लिए विशेषकर ज़रूरी होता है क्योंकि हमारे यहाँ से पुरानी परंपरा चली आ रही है कि महिलाओं को सुबह उठकर ही नहाकर रसोई में जाना चाहिए। महिलाएं रसोई में जाने से लक्ष्मी का वास होता है, सो हमें नहाकर ही अपने लक्ष्मी के घर अर्थात रसोई में वास करना चाहिए। अपने घर में हमें एक तुलसी का पौधा ज़रूर लगाना चाहिए और सुबह और उसकी पूजा करने चाहिए। म्यूजिक किसी के भी मूड को अच्छा कर सकता है। वह सुबह गाने सुनने से डिप्रेशन ख़त्म हो जाता है। साथ ही साथ हमें योगा और प्राणायाम और सूर्य की लालिमा के से निहारना चाहिए, जिससे महिला और पुरुष दोनों के शरीर में तेज चमक होता है और माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। सो महिला और पुरुष को तुलसी के जल में जल अर्पण जरूर करना चाहिए। यह बहुत ही फायदेमंद है क्योंकि सविता सूर्य का देवता है, जो सूर्य से हमें तेज और प्रखरता प्राप्त होती है। अतः सुबह उठकर महिलाएं अगर ये सब काम करें तो महिलाएं को खुल जाएगी किस्मत, इसमें कोई भी दुविधाजनक बात नहीं है। सो आप ये उपाय करके देखें, जल्द ही आपकी किस्मत चमक उठेगी। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक कर दे, हमारे वीडियो को शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमें मोटिवेट करते रहे। धन्यवाद मित्रों, धन्यवाद।